नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी को लेकर आज मोदी सरकार ने पाँच नई घोषणाएँ कर दी है। साथ ही जिससे कि पेंशन धारक ईपीएस के उनको चार बहुत बड़ी यानी कि तोहफे मिलने वाले हैं। आपकी पेंशन को लेकर आज यानी कि मोदी सरकार ने आप सभी को शानदार यानी कि सौगात दी है और महँगाई भत्ते को लेकर भी बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। तो अगर आप पेंशन धारक है तो कृपया करके इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। आप सभी पेंशन धारक जो केंद्रीय कर्मचारी उनका एरियर, सैलरी और पेंशन आपका कितना बढ़ेगा और साथ में आपको आर्थिक सहायता देने को लेकर भी मोदी सरकार ने जो ईपीएस के पेंशन धारक है उनके लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ जारी की है। और क्या आपका वेतन है जो अंतिम वेतन के अनुसार पेंशन मिलेगी या फिर आपकी पेंशन मिनिमम कितनी बढ़ेगी उसके बारे में भी आपको विस्तार से आगे वीडियो के अंदर जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आप पेंशन धारक है तो कृपया करके इस वीडियो को अंत तक पूरा ध्यान से देखते रहिएगा। आज की जो मोदी सरकार ने जो एरियर है, सैलरी है, पेंशन है, आर्थिक सहायता को लेकर, अंतिम वेतन को लेकर जो घोषणाएँ की है उन सभी घोषणाओं को विस्तार से जानेंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन देखेगा उसे भी दबा करके ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी नई वीडियो और भी देखने को सबसे पहले आपको मिलती रहे। बात करें सबसे पहले आपकी पेंशन और एरियर की राशि और सैलरी की, तो आपकी एरियर आपके खाता में कब राशि का भुगतान किया जाएगा। तो मोदी सरकार ने आज बहुत ही बड़ी यानी कि जनसभा को संबोधित करते हुए इस तरह का यानी कि ईपीएस के पेंशन धारक और केंद्रीय कर्मचारी है जिनको बहुत बड़ा आश्वासन दिया है, उनकी पेंशन को लेकर सुझाव जारी किया है कि सरकार यानी कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले पहले आपकी पेंशन में बढ़ोतरी कर सकती है। इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। यह मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी आ रही है जिसके अनुसार ऐसे सुझाव जारी हुए हैं, यानी कि जनसभा से मोदी सरकार ने इस तरह यानी कि घोषणा की है कि आप सभी का एरियर है जो 18 माह का बकाया और अभी वर्तमान में तीन माह की जो राशि अभी बकाया है आपकी, उस राशि का भुगतान को लेकर भी और 18 माह का एरियर भुगतान को लेकर दोनों यानी कि मुद्दों को लेकर चर्चा के बाद यानी कि ऐलान किया है कि ये दोनों मुद्दे हैं जिनको सरकार सुलझाएगी और 18 माह की एरियर की राशि भी सरकार भुगतान करेगी। 2024 से पहले पहले ये सभी पेंशन धारक है जो केंद्रीय कर्मचारी है उनको ये लाभ मिलने वाला है और तीन माह का एरियर आपका 20 नवंबर से लेकर के 25 नवंबर तक आपके खातों में जो कि तीन माह का बकाया एरियर वो खाते में आपके भुगतान हो जाएगा। बात करें आपकी सैलरी में कितनी बढ़ोतरी होगी, तो अगर बात करें सैलरी लिमिट है जो ईपीएस के पेंशन धारकों की वर्तमान में तो सैलरी लिमिट जो पंद्रह हजार रुपये थी जिसे कि खत्म कर दिया गया है। अब नई सैलरी लिमिट कितना लागू किया जाएगा इसको लेकर जो पेंशन धारक है जैसे बड़ी खुशखबरी का इंतजार करें तो उनके लिए भी एक सुझाव जारी हुआ जिसके अनुसार मोदी सरकार आपकी सैलरी लिमिट है जो पच्चीस हजार रुपये लागू कर सकती है। ये कोई आधिकारिक मोदी सरकार ने इस तरह की घोषणा की है नहीं है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी आ रही है सोशल मीडिया के अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि मोदी सरकार ने साथ ही एरियर के साथ में आपका सैलरी लिमिट पच्चीस हजार रुपये ईपीएस के पेंशन धारक है उनका करने को लेकर कहा है और पेंशन धारकों को आश्वासन दिया है। साथ ही eps pension की बात करें तो eps pension भी आपकी बढ़ेगी। इस तरह का यानी के साथ में ऐलान हुआ है कि नौ हजार रुपये की मिनिमम पेंशन मिलेगी। मोदी सरकार इसको लेकर विचार कर रही है और ईपीएफओ को और supreme court को इसको लेकर जो लंबित आपका फैसला है पेंशन के मुद्दे को लेकर वो भी जल्द सुलझाया जाएगा, जिसको लेकर भी सरकार फैसला करेगी और सरकार के फैसले के बाद supreme court और ईपीएफओ भी इस फैसले को लेकर सहमति देंगे। इस तरह की यानी कि अपडेट आपकी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार पेंशन की राशि को लेकर आ रही है।
जो पेंशन धारक है, जो यानी कि अट्ठावन साल से अधिक एज के पेंशन धारक है, उनको साथ में पाँच सौ रुपए की आर्थिक सहायता देने को लेकर भी मोदी सरकार ने आज की यानी कि बैठक के अंदर इस तरह का यानी कि ऐलान किया है, जिसके अनुसार पाँच सौ रुपए की आपको आर्थिक सहायता भी मिलेगी। और आपके अंतिम वेतन के अनुसार भी कुछ चर्चा हुई है, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, सोशल मीडिया के अनुसार जानकारी आ रही है, जो पेंशन धारक है उनको अंतिम वेतन के अनुसार पेंशन का भुगतान भी किया जा सकता है। तो इस तरह की आपकी पेंशन को लेकर आज की जो यानी कि जनसभा को संबोधित करते हुए मोदी सरकार ने इस तरह का यानी कि पेंशन धारकों के लिए भी अच्छी गुड न्यूज़ जारी किया। अगर ये सभी आपके नियम है और पेंशन को लेकर जो ऐलान हुए, घोषणा हुई, अगर लागू की जाती है तो फिर केंद्रीय कर्मचारी हो या फिर ईपीएस के पेंशन धारकों, उन सभी को अच्छी यानी कि खुशखबरी देखने को मिलेगी। उनकी जो प्रमुख यही मांग है कि उनकी पेंशन की राशि को बढ़ाया जाए, सैलरी लिमिट बढ़ाया जाए, उसको लागू किया जाए और एरियर उनके खातों में भुगतान किया जाए। एक और भी आपका मुद्दा है जो कि एनपीएस, जो एनपीएस है वर्तमान में मिलती है, उसको यानी कि खत्म करके ओपीएस को सरकार फिर से बहाल करे। इस मांग को लेकर भी कर्मचारी पेंशन से शिक्षक वर्ग है वो चाहते हैं कि सरकार 2004 से पहले जो पेंशन ही ओपीएस उनको ही फिर से लागू करे और वर्तमान में 2004 के बाद लागू एनपीएस है सिस्टम जो न्यू पेंशन का, उसे पूरी तरह से समाप्त करके एनपीएस है उसको समाप्त किया जाए और ओपीएस को फिर से सरकार लागू करे। इसको लेकर भी सरकार अभी तक कोई ऐलान इसको लेकर आधिकारिक नहीं किया गया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी आप सभी को पता ही होगा कि आपके संशोधन को लेकर अपडेट आ रही है, लेकिन इसकी आधिकारिक कोई पुष्टि अभी तक नहीं की गई है कि आपकी एनपीएस है जो कि जो वर्तमान में आपको मिलती है उसमें कितना संशोधन किया जाएगा और संशोधन के बाद में आपको एनपीएस में किस आधार पर कितनी पेंशन मिलेगी, ये पहले नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि इस तरह की जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी है उसके अनुसार कहा जा सकता है, लेकिन आधिकारिक रूप से सरकार ने अभी तक इसको लेकर कोई फैसला नहीं किया है। तो फिर आपकी एनपीएस में संशोधन को लेकर अपडेट है, लेकिन इसकी कोई आधिकारिक सरकार ने नहीं घोषणा की है, तब तक आपकी पेंशन है जो एनपीएस जारी रहेगी। अगर एनपीएस जो संशोधन को लेकर सरकार आधिकारिक घोषणा करती है तो फिर आपकी पेंशन की राशि में यानी कि इजाफा देखने को मिलेगा और बाजार की आधारित जो पेंशन एनपीएस उसमें कुछ संशोधन हो जाएँगे, लेकिन होने की उम्मीद जो पेंशन धारक है वो भी कर रहे हैं और कुछ एक्सपर्ट है उसका भी मानना है कि सरकार 2024 के जो लोकसभा चुनाव है उससे पहले आपकी एनपीएस में संशोधन कर सकती है और 40 से 45 फीसदी वाली गारंटी वाली पेंशन आपको जैसे 2004 से पहले मिलती थी जो ओपीएस के अंदर, वो भी आपको सिस्टम यानी कि एनपीएस के अंदर भी देखने को मिलेगा। लेकिन इसके अब इंतजार करना होगा कि सरकार इसको लेकर कब फैसला करती है, लेकिन अभी तक इसको लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। अगली बड़ी अपडेट आ रही है जो सेवन पे कमीशन के तहत जो कर्मचारी आते हैं, केंद्रीय कर्मचारी, उनके लिए गुड न्यूज होने वाली, उन्हें तोहफा मिल चुका है, लेकिन कई अभी भी बाकी हैं तोहफे मिलने आपको। डीए में इजाफे के बाद अब कर्मचारियों को नए साल का इंतजार है। नए साल में महँगाई भत्ता फिर से रिवाइज होगा, लेकिन इसके साथ में travel allowance H R A जो में इसमें कितनी बढ़ोतरी होनी संभव है, साथ में आपकी फिटमेंट फैक्टर को लेकर भी बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए साल काफी यानी कि खास हरा होने वाला है, क्योंकि आपके लिए अच्छी गुड न्यूज मिलने वाली है। 2024 के अंदर कुल यानी कि मिलाकर के आठ फीसदी महँगाई भत्ते में भी इजाफा होगा, लेकिन इसका इंतजार है और तोहफे का आपको इंतजार इसका करना होगा। साल खत्म होने में अब महज डेढ़ महीना ही बचा है, इसके बाद नए साल का सफर शुरू होगा और नए साल में तोहफे भी आपको नए होंगे, यानी कि नए तोहफे मिलेंगे। अक्टूबर में डीए में इजाफे के बाद अब कर्मचारियों को महँगाई भत्ते में नए साल में रिवाइज होगा।
लेकिन इसके साथ ट्रैवल अलाउंस टीए और एचआर में भी बढ़ोतरी होनी संभव मानी जा रही है। साथ ही सबसे बड़ा अपडेट फिटमेंट फैक्टर को लेकर मिल रहा है। कई साल बाद फिटमेंट फैक्टर में कोई भी बदलाव नहीं हुआ था, अब आपके फिटमेंट फैक्टर में भी बदलाव को लेकर आ रही है अपडेट। सेवन पे सीपीसी के सिफारिशों के आधार पर केंद्रीय कर्मचारियों की न्यूनतम सैलरी बढ़ाने के लिए फिटमेंट फैक्टर लागू किया गया है। फिटमेंट फैक्टर लागू होने की वजह से केंद्रीय कर्मचारियों की न्यूनतम सैलरी सीधे छह हज़ार रुपये की जो वो यानी कि बढ़कर के अठारह हज़ार रुपये हो गई। फिटमेंट फैक्टर में दो दशमलव पाँच सात गुना निर्धारित किया गया है। हालाँकि सिफारिशों के मुताबिक इसे तीन यानी कि रखने की बात भी कही गई। अगर ये तीन फ़ीसदी होता है तो मिनिमम सैलरी इक्कीस हज़ार रुपये बनती है, लेकिन केंद्रीय कर्मचारियों ने इसे तीन पॉइंट यानी कि छः आठ रखने की डिमांड रखी है। तब से ये मामला लंबित है। कई साल बीतने के बाद भी फिटमेंट फैक्टर में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन अब इसमें अच्छी खबर आपके लिए होने वाली है। आपका बढ़ सकता है फिटमेंट फैक्टर। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर यह है कि उनका फिटमेंट फैक्टर नए साल में रिवाइज किया जाएगा और सूत्रों की माने तो सरकार कर्मचारियों को खुश करने की तैयारी में है और ऐसे में उनका फिटमेंट फैक्टर है जो कि दो पॉइंट यानी कि पाँच सात गुना से बढ़कर के तीन गुना किया जा सकता है। हालाँकि ये मौजूदा मांग से काफ़ी कम है, लेकिन तीन गुना होने की भी कर्मचारियों के पे बैंड के हिसाब से अच्छा खासा इजाफा हो जाएगा। क्या होता है आपका फिटमेंट फैक्टर उसको भी जानते हैं। सेवन पे आयोग की सिफारिशों के मुताबिक फिटमेंट फैक्टर में दो पॉइंट पाँच सात गुना और केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी तय करते समय भत्तों के अलावा जैसे महँगाई भत्ता डीए, यात्रा भत्ता डीए, अलाउंस रेट जो हाउस अलाउंस रेट होती है वो एचआरए और वगैरह होती हैं, जिसमें कि कर्मचारी की बेसिक सैलरी को साथ में वेतन आयोग के फिटमेंट फैक्टर में यानी कि दो पॉइंट पाँच सात गुना करके निकाला जाता है। उदाहरण के तौर पर अगर किसी केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये तो भत्तों को जोड़ करके आपकी जो सैलरी होगी वो छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये होती है। अगर इसी तरह तीन आपका मान लिया जाए फिटमेंट फैक्टर तो आपका तिरसठ हज़ार रुपये जो यानी कि सैलरी मिलने वाला है। तो केंद्रीय कर्मचारी पेंशन धारक के सेवंथ पे के उनके लिए इस तरह की अपडेट है कि उनका जो यानी कि जो फिटमेंट फैक्टर है उसमें सरकार बढ़ोतरी कर सकती है। तो इस तरह की आपके लिए आज की यानी कि गुड न्यूज़ आ रही है, जिसके अनुसार जो पेंशन धारक है उनके लिए भी मोदी सरकार के द्वारा ऐसी जानकारी आ रही है कि उनकी पेंशन और जो राशि है डीए की एरियर की वो भी यानी कि उनके खातों में जल्द भुगतान होने वाला है। साथ ही जो केंद्रीय कर्मचारी फिटमेंट फैक्टर को लेकर इंतजार करें उनको भी अच्छी गुड न्यूज़ देखने को मिलेगी। और आपका जो एनपीएस में संशोधन को लेकर भी अपडेट आ रही है, लेकिन आधिकारिक घोषणा सरकार ने नहीं की है। तो इन तमाम मुद्दों को लेकर जल्द आप सभी को अच्छी राहत देखने को मिलेगी।